नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। आप लोगों को ये पता ही होगा कि मैं आप लोगों को NIOS के माध्यमिक कक्षा अर्थात हाई स्कूल का विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विषय पढ़ा रही हूँ। और वीडियो को प्रारंभ करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और साथ में मैं आपको एक नंबर भी डिस्प्ले करा रही हूँ स्क्रीन पर, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस नंबर पर भी आप हमसे मैसेजेस के द्वारा जुड़ सकते हैं किसी भी टॉपिक या लेसन से रिलेटेड कोई भी समस्या को लेकर। तो आज जो मैं आपको चैप्टर पढ़ा रही हूँ वह है मॉड्यूल 5 सजीव जगत के अंतर्गत आता है, पाठ 19 है, चैप्टर 19 है और इसका नाम है जैव विविधता एवं वर्गीकरण, बायोडाइवर्सिटी एंड क्लासिफिकेशन। इसका आज तीसरा पार्ट आपको मैं पढ़ा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको रिकॉल करा देती हूँ कि पिछली वीडियो में मैंने आपको क्या क्या पढ़ाया था। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जीवों का वर्गीकरण क्या होता है और यह क्यों आवश्यक होता है, जीवों के कितने जगत हैं, जीवों को कितने जगतों में बांटा गया है और पांचों जगतों की विशेषताएं मैंने आपको बताई थी, पांचों किंगडम्स की विशेषताएं मैंने आपको बताई थी। तो आज जो मैं आपको बता रही हूँ उसमें पांचवा जगत जो एनिमेलिया था, फिफ्थ किंगडम एनिमेलिया, उसके बारे में मैं डिटेल में आपको बताऊंगी। तो एनिमेलिया किंगडम को हमने दो ग्रुप्स में बांटा गया है, नोटोकॉर्ड की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर। यानी कि एनिमेलिया जगत के दो ग्रुप बने हैं, नॉन कॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा। तो नॉन कॉर्डेटा जिसमें नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती है और कॉर्डेटा जिसमें नोटोकॉर्ड पाई जाती है। नोटोकॉर्ड एक भ्रूण के शरीर में, गर्भ में एक भ्रूण के शरीर में ठोस रॉडनुमा एक टिश्यू ऊतक होता है जो रीढ़धारी जंतुओं में बाद में रीढ़ की हड्डी में चेंज हो जाता है। तो नोटोकॉर्ड के आधार पर जंतु जगत यानी एनिमेलिया के दो समूह हैं, नॉन कॉर्डेट्स एंड कॉर्डेट्स। ठीक है, अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ नॉन कॉर्डेट्स में क्या होता है। नॉन कॉर्डेट्स जंतुओं में नोटोकॉर्ड का अभाव होता है और इस समूह को आगे हम डिफरेंट फाइलम में बांटते हैं, जैसे Porifera, Cnidaria, Platyhelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca एवं इकाइनोडर्मेटा। तो नॉन कॉर्डेट्स ये हैं नॉन कॉर्डेट्स के फाइलम यानी कि संघ। नेक्स्ट है कॉर्डेट ग्रुप। कॉर्डेट ग्रुप के जीवों के जीवन में किसी भी अवस्था में नोटोकॉर्ड पाई जाती है। ठीक है, और ये जो कॉर्डेटा है इसको मैंने आगे डिफरेंट क्लासेस में भी बांट कर बता रखा है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जंतु जगत में कुल 9 संघ हैं, 9 फाइलम है। Porifera, Cnidaria, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा और लास्ट वन is Chordata, जिसमें नोटोकार्ड पाई जाती है। तो इस तरीके से हो गए 9 फाइलम। तो सबसे पहले किंगडम है, उसके बाद आता है फाइलम। फाइलम हो गए 9। अब जो कॉर्डेटा फाइलम है, 9th phylum है, उसको भी 2 सब फाइलम यानी 2 उपसंघों में बांटा गया है। पहला उपसंघ या सब फाइलम है वर्टिब्रेटा और दूसरा सब फाइलम है इनवर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा मीन्स जिसमें रीढ़ की हड्डी होती है और इनवर्टिब्रेटा जिनमें रीढ़ की हड्डी का अभाव होता है। तो और जो ये सब फाइलम वर्टिब्रेट है उसको हमने फिर डिफरेंट क्लासेस में, वर्गों में बांट रखा है। तो अभी देखिए आप, यहाँ पर मैंने आपको थोड़ा सा एक फ्लो चार्ट जैसा बना के दिखा रखा है। तो उसमें देखिए एनिमेलिया किंगडम है, सबसे पहले जगत आया, इस जगत के संघ बनते हैं। इस जगत के संघ मैंने डिवाइड करके आपको दिखा रहे हैं कि तो पहला फाइलम या पहला संघ है पोरीफेरा, दूसरा संघ या फाइलम 2 है निडेरिया, तीसरा फाइलम है प्लेटी हेलमिन्थीज, चौथा फाइलम है एस्केल हेलमिन्थीज, पांचवा फाइलम है एनिलिडा, सिक्स्थ फाइलम है आर्थ्रोपोडा एंड सेवन्थ फाइलम है इकाइनोडर्मेटा और फाइलम 8 है मोलस्का और लास्ट फाइलम है कॉर्डेटा। तो इस तरीके से जंतु जगत के यानी एनिमेलिया किंगडम के 9 फाइलम मैंने आपको बताए हैं। इसमें हम कॉर्डेटा के बारे में आगे डिस्कस करेंगे। तो देखिए सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि एनिमेलिया के 2 उपसमूह हैं नोटोकॉर्ड के आधार पर, एक तो था कॉर्डेटा और एक था नॉन कॉर्डेटा। तो नॉन कॉर्डेटा के 8 फाइलम बनाए थे, तो उन 8 फाइलम के विशेषताएं क्या है वो देखिए। उस संघ में जो एनिमल्स आते हैं उनमें क्या विशेषताएं होती है ये मैं आपको बता रही हूँ। देखिए सबसे पहला है फाइलम पोरीफेरा। ये देखिए नॉन कॉर्डेट्स में आता है। अनियमित शरीर होता है इनका, शरीर पर छोटे छोटे से छिद्र होते हैं, पानी के प्रवेश के लिए छोटे छोटे से छिद्र होते हैं और स्पंज जैसे स्पंज के छोटे छोटे टुकड़े, ये सभी जो है पोरीफेरा के अंतर्गत आते हैं, पोरस होते हैं, इसलिए इसका संघ का नाम है पोरीफेरा। इसका उदाहरण है साइकॉन और स्पंज। यहाँ पे देखिए फिगर दिखा रखी है। दूसरा फाइलम है नीडेरिया, ये भी नॉन कॉर्डेट्स में आता है। इसमें मुंह के चारों तरफ स्पर्शक पाए जाते हैं, स्पर्शक पाए जाते हैं और उनमें जो होती है दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं।
रिप्रोडक्शन या प्रजनन जो होता है लैंगिक होता है या बड्स के द्वारा होता है। जैसा इसका एग्जाम्पल इसका है हाइड्रा, जेलीफिश, मूंगा, एनीमोन। हाइड्रा आपने देखा होगा एक लंबी सी फिगर होती है और उसमें स्पर्शक लगे रहते हैं, मुख के चारों तरफ निकले रहते हैं। नेक्स्ट फाइलम है प्लेटी हेलमिन्थीज। इस तरीके के जीवों का शरीर चपटा होता है, ये अधिकतर पैरासाइट होते हैं और कुछ कुछ स्वतंत्र जीवी भी होते हैं। इनके एग्जाम्पल है टेपवॉर्म, लिवर फ्लूक और प्लेनेरिया। नेक्स्ट फाइलम है एस्केल हेलमिन्थीज। इनका शरीर गोलाकार होता है, ये भी पैरासाइट होते हैं या ये मुक्तिजीवी होते हैं। इनका उदाहरण है एस्केरिस, जो हमारे पेट में कीड़े पाए जाते हैं वाइट कलर के, ये एस्केरिस इसी का उदाहरण है। नेक्स्ट है फाइलम एनिलिडा। एनिलिडा का शरीर खंड युक्त होता है, यानी खंड्स में डिवाइड होता है, चूड़िया जैसी दिखाई देती है और इनमें उत्सर्जी अंग नेफ्रिडिया होता है। ये उभयलिंगी होते हैं, यानी कि नर और मादा एक ही में पाए जाते हैं। इसका सिंपल सा नॉर्मल उदाहरण हम देख सकते हैं, केंचुआ आपने देखा होगा, केंचुआ जो है वो एनिलिडा में आता है और इसी तरीके से जॉक है, ये भी एनिलिडा में आता है। नेक्स्ट फाइलम है आर्थ्रोपोडा, ये भी नॉन कॉर्डेट ग्रुप में आता है। इसमें टांगे संधियुक्त होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं, जोड़ होते हैं। शरीर सिर और धड़ और उदर में बटा होता है, तीन पार्ट्स में बटा होता है, सिर में, धड़ और लास्ट उदर। शरीर में शरीर जो होता है इनका पूरा क्यूटिकल से ढका होता है, एक त्वचा के ऊपर की हार्ड सी लेयर होती है उससे ढका होता है और ये जो क्यूटिकल होता है वो काइटिन से मिलकर बना होता है। इसका उदाहरण है कीड़े मकोड़े हो गए, मकड़ी हो गई, कॉकरोच हो गए, बिच्छू, ये आपने देखे होंगे, ये क्यूटिकल होता है, इनकी हार्ड होती है स्केलेटन, जो बाह्य स्केलेटन होता है वो हार्ड होता है। नेक्स्ट है इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा चपटे या गोलाकार गहरे समुद्र में पाए जाने वाले जीव होते हैं। इनकी देह पर 5 अरीय क्षेत्र बने होते हैं। देखिए यहाँ पे 5 अरीय क्षेत्र दिखा रखे हैं और इनकी त्वचा में छोटे छोटे कांटे जैसे निकले होते हैं, कंटकीय त्वचा होती है। इसका उदाहरण है स्टारफिश। नेक्स्ट है फाइलम मोलस्का, ये भी नॉन कॉर्डेट्स में आता है। फाइलम मोलस्का का शरीर अखंडित होता है, बहुत ही मुलायम होता है और चिपचिपा टाइप का होता है और इनका शरीर कैल्शियम कार्बोनेट से बने हुए सख्त कवच के अंदर रहता है और इनके जो पैर होते हैं वो काफ़ी फ्लेक्सिबल मांसल होते हैं। इसका उदाहरण है, आपने स्नेल देखा होगा घरों में बरसात में जो पाया जाता है वो इसका उदाहरण है, मोलस्का में जो आता है। अब ये तो हमने आपको बता दिया नॉन कॉर्डेट्स, यानी जिनमें कॉर्डेट नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती, उसके हमने 8 संघ आपको बताए। अब जो कॉर्डेटा है, कॉर्डेटा का कॉर्डेटा फाइलम जो है वो सब फाइलम में बांटे गए हैं। दो सब फाइलम बनाए बताए थे मैंने, एक तो वर्टिब्रेटा और एक इनवर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा जिसमें रीढ़ की हड्डी, जिन एनिमल्स में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। तो यहाँ पर मैं आपको वर्टिब्रेटा के बारे में ही बताऊंगी। तो इस सब फाइलम, सबसे पहले एनिमिलिया किंगडम है, उसके बाद फाइलम आ गया हमारा कॉर्डेटा और सब फाइलम आ गया यहाँ पे वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा के अभी बन गए हैं क्लास। देखिए पहला क्लास है कॉन्ड्रिक्थीज। ये सभी मेरुदंडीय हैं, यानी इनमें रीढ़ की हड्डी मौजूद होती है। अब देखिए क्लास कॉन्ड्रिक्थीज का क्या विशेषताएं हैं। कंकाल जो होता है वो उपास्थि का बना होता है, थोड़ा सॉफ्ट टिश्यू होता है उपास्थि, हाँ, बोन से उसका बना होता है। और एक जोड़ी इसमें गिल होती हैं, गिल्स होती हैं, दरारें होती हैं श्वसन के लिए। और इसका उदाहरण है शार्क फिश। आपने शार्क फिश देखी है, वो उदाहरण है क्लास कॉन्ड्रिक्थीज का। अब है दूसरा क्लास है ऑस्ट्रिक्थीज। इसमें कंकाल हड्डी का बना होता है, बोन्स का बना होता है। और ये इस तरीके की जो एनिमल है वो स्वच्छ जल में भी पाए जाते हैं और समुद्र में भी पाए जाते हैं। श्वसन के लिए इनमें भी गिल्स होते हैं जो ओपरकुलम से ढके होते हैं। आपने रोहू मछली देखी होगी, ये जो है ऑस्ट्रिक्थीज का उदाहरण है। तीसरा क्लास है वर्टिब्रेटा उपसंघ का तीसरा क्लास है एम्फीबिया। एम्फीबिया भूमि पर भी रहते हैं, परंतु ये अंडे जो हैं अपने वो जल में देते हैं, जहाँ इनका जीवन चक्र पूर्ण होता है। इनका जीवन दो जगह के लिए अनुकूल होता है, यानी कि जल के लिए भी और स्थल के लिए भी। और इनमें सांस जो श्वसन होता है वो फेफड़ों के द्वारा भी होता है और त्वचा के द्वारा भी होता है। और इसका सिंपल सा उदाहरण है मेढक। आपने मेढक देखा है, पानी में भी रहते हैं और लैंड में भी, पृथ्वी ज़मीन पर भी रहते हैं। यह है एम्फीबिया वर्ग। नेक्स्ट क्लास है रेप्टिलिया। रेप्टिलिया टेरेस्ट्रियल एनिमल होते हैं, यानी कि ज़मीन पर रहते हैं और ज़मीन पर ही ये अंडे भी देते हैं। इनका शरीर स्केल्स से ढका होता है, सलकों से ढका रहता है। जैसा उदाहरण है आपका छिपकली, मगरमच्छ, सांप। तो अगर इनकी बॉडी देखें तो बॉडी में स्केल्स होते हैं। कछुआ, ये सभी उदाहरण रेप्टिलिया है जगत के हैं, सॉरी रेप्टिलिया क्लास के हैं। नेक्स्ट क्लास है एवीज। एवीज में वह जीव आते हैं जो वायु में रहते हैं, वायवीय जीवन व्यतीत करते हैं और इनकी हड्डियाँ जो होती है वेट में बहुत ही ज़्यादा हल्की होती हैं। भोजन करने के लिए इनके पास चोंच होती है और उड़ने के लिए इनके पास पंख होते हैं। जैसे सभी प्रकार की जो बर्ड्स हैं वो एवीज में आती है।
नेक्स्ट है मैमेलिया, इंपॉर्टेंट क्लास है मैमेलिया। मैमेलिया वर्ग में नवजात शिशु के लिए दूध उत्पन्न करने की मैमेरी ग्लैंड या स्तन ग्रंथियाँ होती है। इसी वजह से इस क्लास का नाम मैमेलिया रखा गया है। शरीर जो होता है मैमेलिया वर्ग का शरीर रोमों से यानी बालों से ढका रहता है। रोम युक्त इनकी त्वचा होती है, यानी छिद्र होते हैं पूरी बॉडी में, जैसे गाय है, चूहा है, मानव है, ये सभी मैमेलिया वर्ग में आते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको एनिमेलिया जगत के वर्गीकरण आपको करके दिखाया कि एनिमेलिया जगत के दो ग्रुप बनाए थे, Chordata and non Chordata. Non Chordata में 8 फाइलम आए। उसके बाद जो कॉर्डेटा फाइलम था वो नवा फाइलम था। कॉर्डेटा फाइलम को हमने फिर सब फाइलम में डिवाइड किया, वर्टिब्रेटा और इनवर्टिब्रेटा, और वर्टिब्रेटा के हमने आपको फिर क्लासेज बताई। अब देखिए उदाहरणार्थ प्रश्न है कुछ, देखिए अगर आपको थोड़ा सा एनिमेलिया जगत के बारे में पता चल गया है तो आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। यह आपकी बुक का प्रश्न है, प्रश्न नंबर 7। तो उस फाइलम का नाम लिखें जिससे निम्नलिखित एनिमल से संबंधित है, जैसे भेड़िया, केंचुआ, स्पंज, जेलीफिश, कबूतर, तितली, स्टारफिश, टेप वॉर्म और राउंड वॉर्म। तो देखिए भेड़िया, भेड़िया किस फाइलम में आता है, साफ पता चल रहा है ये कॉर्डेटा फाइलम का एनिमल है। केंचुआ है एनिलिडा, स्पंज है पोरीफेरा संघ का, जेलीफिश आती है निडेरिया संघ में, कबूतर आता है कॉर्डेटा में, कॉर्डेटा के एवीज ग्रुप में। लेकिन यहाँ पर आपसे केवल फाइलम पूछ रखा है तो आप यहाँ पे फाइलम देंगे कॉर्डेटा। तितली है वो आर्थ्रोपोडा में आती है, स्टारफिश है इकाइनोडर्मेटा संघ में आता है, टेप वॉर्म है वो प्लेटीहेलमिन्थीज फाइलम या संघ में आता है, और राउंड वॉर्म एस्केलहेलमिन्थीज फाइलम या संघ में आता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आगे की वीडियो में मैं आपको पादप जगत के वर्गीकरण के बारे में बताऊंगी। तब तक आप मेरी नई वीडियो का इंतज़ार कीजिए। धन्यवाद।